Hello everyone, welcome to our channel Learn N Prep. Learn N Prep के इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म पर आप लोगों का स्वागत है। आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक जो आपके neet exam के लिए बहुत इम्पॉर्टेंट है। इससे बहुत सारे क्वेश्चंस, अ, आते हैं, तो ये, अ, टॉपिक हमारे लिए क्या है, इम्पॉर्टेंट। तो आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे calvin cycle के बारे में। उससे पहले जिन भी बच्चों ने, अ, ज्वाइन नहीं किया है फटाफट से ज्वाइन कर लीजिए, फिर हम आज का सेशन स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए बेटा। हेलो एवरीवन, चलिए मैक्सिमम लोग आ चुके हैं, जल, अ, स्टार्ट करते हैं आज का सेशन जिसमें हम डिस्कस करेंगे calvin cycle के बारे में। तो भाई calvin cycle, इसे नाम केल्विन क्यों दिया गया है? क्योंकि इसकी डिस्कवरी की गई थी किसके द्वारा? मेलविन केल्विन के द्वारा। मेलविन केल्विन के द्वारा इस साइकिल की डिस्कवरी की गई थी और किसमें की गई थी? सी थ्री प्लांट्स के अंदर। इस वजह से इसे क्या कहा जाता है? इसे कहा जाता है calvin cycle या सी थ्री साइकिल। देखो जनरली, अ, जो प्लांट्स होते हैं उनमें क्या होती है? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है, ठीक है। और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में दो रिएक्शन होती हैं। कौन सी दो रिएक्शन होती हैं? एक तो होती है लाइट इंडिपेंडेंट और एक होती है लाइट डिपेंडेंट। एक तो होती है लाइट डिपेंडेंट और एक होती है लाइट इंडिपेंडेंट। तो ये जो calvin cycle है ये किस तरीके की रिएक्शन हो, अ, किस तरीके की प्रोसेस होती है? ये होती है लाइट इंडिपेंडेंट, मतलब ये डार्क में भी चल सकती है और ये लाइट में भी हो सकती है, ठीक है। तो ये इन लाइट एंड डार्क, इसके लिए calvin cycle के लिए लाइट की जरूरत नहीं होती, मतलब ये लाइट पर डिपेंडेंट नहीं है, ये दिन में भी हो सकती है और रात में भी हो सकती है, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारे पास कि जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है वो क्या है? एक बायोकेमिकल प्रोसेस। <clears throat> इसे बायोकेमिकल प्रोसेस क्यों कहा गया है? क्योंकि इसमें क्या होती है, केमिकल रिएक्शंस भी होती है और बायोलॉजिकल प्रोसेस भी होती है। इस वजह से फोटोसिंथेसिस को क्या कहा गया है? बायोकेमिकल प्रोसेस। फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में क्या होता है, CO2 के मॉलिक्यूल जो है वो वाटर मॉलिक्यूल के साथ रिएक्ट करते हैं और सनलाइट और क्लोरोफिल की प्रेजेंस में किसमें कन्वर्ट हो जाता है? CO2। CO2 का कन्वर्जन हो जाता है कार्बोहाइड्रेट में और कार्बोहाइड्रेट में भी वो ग्लूकोज के अंदर कन्वर्ट होता है। ठीक है, ये क्या होती है? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। अब फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जो है जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं के अंदर होगी। क्यों? क्योंकि हमने पढ़ा है कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? क्लोरोफिल की। ठीक है, और क्लोरोफिल जो है ये ग्रीन कलर के पिगमेंट होते हैं। कौन से कलर के पिगमेंट होते हैं? ये ग्रीन कलर के पिगमेंट होते हैं। ठीक है, ग्रीन कलर के होने की वजह से प्लांट जो है वो कौन से कलर के दिखाई देते हैं? ग्रीन कलर के दिखाई देते हैं। ठीक है, तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं उनमें क्या प्रेजेंट होगा? Chlorophyll pigment. तो किसके लिए जरूरत, जिसकी आवश्यकता किस लिए होती है? फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के लिए। मतलब क्लोरोफिल की प्रेजेंस में ही फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है और सनलाइट की प्रेजेंस में ही फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है। ठीक है, तो जितने भी ग्रीन प्लांट्स हैं उसमें फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है और उन ग्रीन प्लांट्स को क्या नाम दिया गया है? ऑटोट्रोफ्स। क्योंकि ऑटोट्रोफ्स उन्हें कहा जाता है जो ऑर्गेनिज्म अपने फूड का फॉर्मेशन खुद कर सकते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? ऑटोट्रोफ्स। और जो अपने फूड का फॉर्मेशन खुद नहीं कर सकते उन्हें क्या कहा जाता है? हेटेरोट्रोफ्स। अब प्लांट्स तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के द्वारा अपने फूड का फॉर्मेशन खुद कर लेते हैं, इस वजह से प्लांट्स को क्या कहा जाता है? ऑटोट्रोफ्स कहा जाता है। और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस के दौरान क्या होता है, जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका प्रोडक्शन होता है। ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स में कौन आते हैं? ग्लूकोज। ग्लूकोज जो है उसका फॉर्मूला होता है C six H twelve O six. तो ये क्या है? ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल, क्योंकि ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में क्या होता है? कार्बन, हाइड्रोजन, ऑक्सीजन। तो ग्लूकोज क्या हो गया? Organic molecule. और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में क्या होता है? ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का प्रोडक्शन होता है। किससे होता है? CO2 के द्वारा, फ्रॉम कार्बन डाइऑक्साइड। क्लियर है इतना समझ में आ गया? फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है प्लांट्स में और प्लांट्स को ऑटोट्रोफ्स कहा जाता है क्योंकि वो क्या करते हैं? अपने फूड का फॉर्मेशन खुद करते हैं। और फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का प्रोडक्शन होता है, किससे होता है? CO2 से। ओके, क्लियर है इतना?
आगे चलते हैं हम। These organic molecules contain many carbon hydrogen bonds. ये जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स हैं जैसे ग्लूकोज, इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं and highly reduce compare to CO2। CO2 की तुलना में इसमें क्या होते हैं, बहुत सारे कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड्स होते हैं। ठीक है, क्लियर है इतना। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम रिएक्शंस पर। रिएक्शन जो होती है फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में वो दो तरीके की होती है। कौन कौन सी? देखो, एक तो होती है लाइट डिपेंडेंट और एक होती है लाइट इंडिपेंडेंट। ठीक है, तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जो होती है वो दो स्टेज में होती है। एक तो होती है लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस और एक होती है लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। अब नाम से ही पता चल रहा है, लाइट डिपेंडेंट जो लाइट पर डिपेंड होंगी और लाइट इंडिपेंडेंट जो लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है और उसकी एब्सेंस में भी हो सकती है। ठीक है, तो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस की बात करें हम, it requires light mainly occurs during the day time. इस इन रिएक्शंस को होने के लिए जो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस होती हैं उन्हें होने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, लाइट की। ठीक है, और जनरली लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन कब होगी, दिन के समय, क्योंकि उस वक्त सनलाइट क्या होता है, स-, अ, दिन के समय क्या होती है भाई, सनलाइट प्राप्त होती है, रात के समय नहीं होती। तो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस कब होंगी, डे टाइम में होगी। ठीक है, ड्यूरिंग द डे टाइम, क्योंकि इनको, अ, हो-, इन रिएक्शंस को होने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, लाइट की जरूरत पड़ती है। नेक्स्ट आगे बात करते हैं हम light independent reactions. Light independent reaction तो है लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है और एब्सेंस में भी हो सकती है। तो इन रिएक्शंस को हम क्या कह सकते हैं, डार्क रिएक्शंस कह सकते हैं। ठीक है, तो it is also called dark reaction and या फिर Calvin Cycle या C three cycle. Calvin cycle क्यों कहा था, क्योंकि इनकी डिस्कवरी किसके द्वारा हुई थी, मेलविन कैल्विन के द्वारा, तो उन्हीं के नाम पर इनको नाम दिया गया है Calvin Cycle. और ये जो साइकिल चलती है ये किसमें चलेगी, सी थ्री प्लांट्स में, तो इसी वजह से इन्हें क्या कहा गया है, सी थ्री साइकिल। ठीक है, नेक्स्ट आगे बात करते हैं, this reaction occurs both in the presence and absence of sunlight. ये जो रिएक्शन होती है ये लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है और लाइट की एब्सेंस में भी हो सकती है। इस वजह से इस रिएक्शन को क्या नाम दिया गया है, लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। ठीक है, क्लियर है? क्या क्लियर है कि जो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस होती है वो दो स्टेप में होती है, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शंस और लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। ठीक है, आगे चले। नेक्स्ट है हमारे पास।
Calvin cycle definition, किसे Calvin Cycle कहा गया है? देखो Calvin Cycle के अंदर क्या होती है, बहुत सारी केमिकल रिएक्शन होती है, मतलब a set of chemical reaction, chemical reaction की कुछ, अ, क्या होता है, पूरा एक सेट होता है। इसे क्या नाम दिया गया है, Calvin Cycle या सी थ्री साइकिल। तो a set of chemical reaction is called as Calvin cycle performed by the plants to red-, to reduce carbon dioxide and other compounds into glucose. मतलब Calvin Cycle के अंदर क्या होता है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है उसका क्या होगा, रिडक्शन, ठीक है। और रिडक्शन होने की वजह से किसका फॉर्मेशन होता है, ग्लूकोज का। क्यों भाई ऐसा कैसे? तो बात करें हम CO2 की, CO2 के अंदर हाइड्रोजन होती है क्या? नहीं होती, केवल दो ही, दो ही एलिमेंट पाए जाते हैं CO2 में, एक तो कार्बन एंड ऑक्सीजन। जब इसका क्या हो जाएगा, CO2 का रिडक्शन हो जाएगा, तो रिडक्शन क्या कहलाता है भाई, रिडक्शन होना क्या होगा, रिडक्शन में क्या हो जाएगा, इस मॉलिक्यूल में हाइड्रोजन एलिमेंट भी ऐड हो जाएगा। तो जो ग्लूकोज का फॉर्मूला होता है वो होता है C six H twelve O six. तो यहाँ क्या हो गया, CO2 में हाइड्रोजन एलिमेंट भी ऐड हो गया, तो मतलब CO2 का क्या हो गया, रिडक्शन। Calvin Cycle में जनरली क्या होता है, CO2 का कन्वर्जन होता है किसमें, ग्लूकोज के अंदर, मतलब CO2 का क्या होता है, रिडक्शन, ठीक है। इसे ही क्या कहते हैं, Calvin Cycle. नेक्स्ट आगे चलते हैं हम, what is Calvin cycle. भाई Calvin Cycle में क्या होता है, CO2 का कन्वर्जन होता है किसके अंदर, ग्लूकोज के अंदर। अब आगे डिटेल से डिस्कस करेंगे कि Calvin Cycle होती क्या है। सबसे पहले तो Calvin Cycle को हम सी थ्री साइकिल भी कहते हैं, ठीक है। Calvin cycle is known as the C three cycle, ठीक है। नेक्स्ट आगे, या फिर लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन। क्यों कहा जाता है लाइट इंडिपेंडेंट? क्योंकि ये जो साइकिल होती है ये लाइट की प्रेजेंस में भी, अ, कंप्लीट होती है और लाइट की एब्सेंस में भी, इसी वजह से इसे क्या कहा जाता है, लाइट इंडिपेंडेंट। या फिर हम इसे डार्क रिएक्शन भी कह सकते हैं, फोटोसिंथेसिस, ठीक है, क्लियर है। आगे चलते हैं, however it is most active during the day. भले ही ये जो रिएक्शन है, अ, Calvin Cycle है या फिर लाइट इंडिपेंडेंट रिएक्शन है, ये लाइट की प्रेजेंस में भी हो सकती है और लाइट की एब्सेंस में भी हो सकती है, ठीक है।
लेकिन फिर भी ये सबसे ज्यादा एक्टिव कब रहती है? ये दिन के समय। क्यों ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है क्योंकि हमने पढ़ा है कि फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस में दो स्टेजेस होती हैं। एक स्टेज तो कौन सी थी? लाइट डिपेंडेंट, और दूसरी है लाइट इंडिपेंडेंट। तो जो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है उस रिएक्शन के दौरान किसका फॉर्मेशन होता है? एटीपी और NADH2। ठीक है, एटीपी और एनएडीएच का क्या होगा? फॉर्मेशन होगा। और ये जो फॉर्मेशन होता है वो होता है कब होगा? सबसे ज्यादा दिन के समय, क्योंकि ये कौन सी रिएक्शन के दौरान बन रहे हैं? ये बन रहे हैं light dependent reaction. Light dependent reaction के दौरान एटीपी और एनएडीएच का फॉर्मेशन होता है। और हमें पता है लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन कब ज्यादा चलेगी? दिन के समय चलेगी, क्योंकि ये लाइट पर डिपेंडेंट है। तो सबसे ज्यादा एटीपी और एनएडीएच का फॉर्मेशन भी दिन के समय होता है। और calvin cycle को चलने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है? एटीपी और एनएडीएच की। तो सबसे ज्यादा जो एटीपी और एनएडीएच प्रोवाइड होंगे वो कब होंगे? दिन के समय। इसी वजह से जो calvin cycle है वो भी सबसे ज्यादा एक्टिव होती है दिन के समय। ठीक है, क्लियर है इतना? आगे चलते हैं। When NADH ATP are abundant, ठीक है, सबसे ज्यादा मात्रा में दिन के समय ही एटीपी और एनएडीएच प्रोवाइड होते हैं। To build organic molecules, the plant cells use raw materials provided the provided by the light reaction. देखो इस रिएक्शन में ये जो calvin cycle है उसमें क्या हो रहा है? ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन, ठीक है, और वो जो ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन हो रहा है वो किसके द्वारा हो रहा है? CO2 के द्वारा। तो CO2 यहाँ पर क्या है? रॉ मटेरियल। तो प्लांट्स में रॉ मटेरियल का यूज करके क्या किया जाता है? ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स का फॉर्मेशन किया जाता है। और ये रॉ जो रॉ मटेरियल्स होते हैं ये लाइट रिएक्शन के द्वारा प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आगे चलते हैं। सबसे पहले हम एनर्जी की बात करेंगे। calvin cycle को चलने के लिए एनर्जी की आवश्यकता है, ठीक है, और वो जो एनर्जी है वो कहाँ से प्रोवाइड की जाती है? तो जो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन होती है उसमें दो तरीके की रिएक्शन होगी, साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन और नॉन साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन। इन दोनों ही रिएक्शन के द्वारा क्या प्रोवाइड किया जाता है? एटीपी। इन दोनों ही रिएक्शन से एटीपी प्रोवाइड किया जाता है calvin cycle के चल, calvin cycle को चलने के लिए, ठीक है।
तो और ये जो रिएक्शंस होती हैं नॉन साइक्लिक और साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन, ये कैसी होती है? एंडरगोनिक। एंडरगोनिक का मतलब क्या होता है? ऐसी रिएक्शन जिनको चलने के लिए एनर्जी की आवश्यकता होती है, एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, उन्हें क्या कहा जाता है? एंडरगोनिक। देखो दो तरीके की रिएक्शन होती है, एक तो होती है एंडरगोनिक, एक होती है एक्सरगोनिक। तो जो, अ, एक्सरगोनिक होती है उसमें क्या होगा? ठीक है, तो इसमें क्या होगा, इसमें एनर्जी रिलीज होती है, जबकि एंडरगोनिक में क्या होता है, एनर्जी की रिक्वायर्ड, अ, रिक्वायरमेंट होती है, ठीक है, एनर्जी रिक्वायर्ड होती है। तो ये जो रिएक्शंस होती हैं साइक्लिक और नॉन साइक्लिक फॉस्फोराइलेशन की, ये कैसी होती हैं? एंडरगोनिक रिएक्शन, इनमें एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है। और इन रिएक्शंस के द्वारा calvin cycle को चलने के लिए क्या प्रोवाइड की जाती है? एटीपी। तो क्या होता है? एनर्जी का एक फॉर्म होता है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम रिड्यूसिंग पावर। हमने क्या पढ़ा? Calvin Cycle के लिए हमें दो चीजों की जरूरत है, एक तो एटीपी की और एक एनएडीएच की। एटीपी के बारे में तो हमने बात कर ली, अब बात करेंगे हम एनएडीएच की। एनएडीएच जो है ये प्रोवाइड होता है फोटोसिंथेसिस, अ, फोटो सिस्टम फर्स्ट के द्वारा, ठीक है। दो सिस्टम पढ़े, दो सिस्टम होते हैं, एक तो पीएस वन और एक होता है पीएस सेकंड। तो जो पीएस वन है उसके द्वारा प्रोवाइड किया जाता है एनएडीएच, और ये जो है ये क्या होता है, सोर्स होता है हाइड्रोजन का। Calvin Cycle में क्या हो रहा है, CO2 का रिडक्शन, तो रिडक्शन के लिए हाइड्रोजन की जरूरत पड़ती है। वो हाइड्रोजन कहाँ से प्रोवाइड होता है, एनएडीएच के द्वारा, और एनएडीएच कहाँ से मिलेगा, पीएस फर्स्ट से, ठीक है। तो ये जो एनएडीएच है ये हाइड्रोजन का सोर्स होता है और एनर्जेटिक इलेक्ट्रॉन्स का सोर्स होता है, ठीक है। तो क्या करते हैं, कार्बन एटम्स को बाइंड करने का काम करते हैं, ठीक है। तो एनएडीएच मिल गया, एटीपी मिल गया। Next, much of the light energy captured during photosynthesis ends up in the energy rich carbon hydrogen bonds of sugar.
देखो, जो लाइट एनर्जी कैप्चर की थी सनलाइट से, वो उसकी अधिकतर एनर्जी जो है वो यूज की जाती है ग्लूकोज के फॉर्मेशन में, क्योंकि ग्लूकोज में क्या होते हैं, हाई एनर्जी वाले कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड। ठीक है, तो हमने एटीपी और एनएडीएच के बारे में डिस्कस कर लिया है। अब हम डिस्कस करेंगे कि ये प्लांट के अंदर किस तरीके से ये प्रोसेस कंप्लीट होती है। ठीक है, फर्स्ट है हमारे पास plants stored light energy in the form of carbohydrate. Plant जो है वो क्या करते हैं, एनर्जी को स्टोर करते हैं किस फॉर्म में, कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म। और कार्बोहाइड्रेट में भी ये स्टार्च और सुक्रोज की फॉर्म में लाइट एनर्जी को क्या करते हैं, स्टोर करके रखते हैं। ठीक है, the carbon and oxygen required for this process are obtained from CO2। हम क्या कर रहे हैं, Calvin Cycle के द्वारा CO2 का कन्वर्जन कर रहे हैं किसमें, ग्लूकोज के अंदर। तो हमें क्या चाहिए, कार्बन और ऑक्सीजन। वो कहाँ से मिलेंगे, वो मिलते हैं CO2 से। CO2 से हमें कार्बन और ऑक्सीजन प्राप्त होता है। And the energy for carbon fixation is derived from the ATP and NADH produced during the photosynthesis process. देखो, CO2 का, CO2 से हमें क्या प्राप्त हो रहा है, कार्बन और ऑक्सीजन एलिमेंट। और Calvin Cycle को चलाने के लिए जो एनर्जी प्राप्त हो रही है वो कहाँ से हो रही है, एटीपी और एनएडीएच से। ठीक है, अब हम देखेंगे कि ये जो Calvin Cycle की प्रोसेस है वो कैसे कंप्लीट होती है। ठीक है, सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे कि ये जो CO2 का कन्वर्जन होता है कार्बोहाइड्रेट में वो क्या कहलाता है, Calvin Cycle या C3 साइकिल। और Calvin Cycle क्यों कहा गया है इसे, क्योंकि इसकी डिस्कवरी मेलविन केल्विन के द्वारा की गई थी। ठीक है, the plants undergo the Calvin cycle for carbon fixation are known as C3 plant. ऐसे प्लांट्स जिनमें क्या होता है, जिनमें Calvin Cycle, अ, चलती है और इन कार्बन का क्या होता है, फिक्सेशन, किसमें, ग्लूकोज के अंदर। ऐसे प्लांट्स को कहा जाता है C3 प्लांट्स। ठीक है, क्लियर है इतना? हेलो एवरीवन, मैं तो अच्छी हूँ, आप लोग कैसे हैं?
चलिए आगे कंटिन्यू करते हैं। तो ये जो Calvin Cycle है, <clears throat> हमने पढ़ा कि सी थ्री प्लांट्स के लिए कहा ऐसे प्लांट्स जिनमें क्या होता है, जिनमें Calvin Cycle चलती है और इस Calvin Cycle के दौरान कार्बन का फिक्सेशन होता है। ये कार्बन का फिक्सेशन किसमें हो, भाई CO2 का जो फिक्सेशन हो रहा है, रिडक्शन हो रहा है, वो किसमें हो रहा है, कार्बोहाइड्रेट मतलब ग्लूकोज के अंदर, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करने वाले हैं कि जो ये, अ, सा-, का, अ, जो Calvin Cycle है उसके अंदर कौन-कौन सी प्रोसेस होती है। तो देखो Calvin Cycle की जो प्रोसेस है ये तीन स्टेप में कंप्लीट होती है। कौन सी तीन स्टेप? सबसे पहले होता है कार्बन फिक्सेशन, ठीक है। क्या होता है? Carbon fixation. नेक्स्ट क्या होता है? नेक्स्ट होगा रिडक्शन। उसके बाद थर्ड स्टेप होती है रीजनरेशन की। इन तीन स्टेप में, अ, Calvin Cycle की प्रोसेस कंप्लीट होती है। सबसे पहले कार्बन फिक्सेशन होगा CO2 का, फिर उसके बाद रिडक्शन की प्रोसेस होगी और देन रीजनरेशन की प्रोसेस होती है, ठीक है। चलिए चलिए नेक्स्ट आगे चलते हैं कि Calvin Cycle जो है रिक्वायर्स द एंजाइम राइबुलोज 1,5 बिसफॉस्फेट कार्बोक्सिलेज ऑक्सीजनेज। देखो इसे पढ़ने से पहले हम एक बार इसे डायग्राम से डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम थ्योरी पार्ट पर चलेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट है हमारे पास, देखो इस तरीके से क्या होती है, Calvin Cycle चलती है <coughs> और इस Calvin Cycle में क्या होता है, एनवायरमेंट से क्या हुआ, CO2 कैप्चर कर ली और ये CO2 जो है इसकी रिएक्शन होती है किसके साथ, RUBP के साथ। RUBP जो है ये क्या होता है, फाइव कार्बन, फाइव कार्बन वाला मॉलिक्यूल जो है वो क्या कहलाता है, RUBP। इस RUBP की रिएक्शन होती है किसके साथ, CO2 मॉलिक्यूल के साथ। CO2 के भी यहाँ पर थ्री मॉलिक्यूल्स लिए जाते हैं और RUBP के भी थ्री मॉलिक्यूल्स लिए जाते हैं, ठीक है। इनकी जो रिएक्शन होगी वो एक एंजाइम की प्रेजेंस में होती है, उस एंजाइम को कहा जाता है रूबिस्को एंजाइम, रूबिस्को एंजाइम, ठीक है। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है, राइबुलोज वन फाइव बिसफॉस्फेट, ठीक है। तो इस एंजाइम की प्रेजेंस में CO2 मॉलिक्यूल और RuBP की रिएक्शन होती है और किसका फॉर्मेशन होता है? 3PGA का, ठीक है। 3PGA फॉस्फोग्लिसरल्डिहाइड का यहाँ पर फॉर्मेशन होता है। अब देखो एक बात यहाँ याद रखने की है कि अगर तीन मॉलिक्यूल CO2 के तीन मॉलिक्यूल RuBP के साथ रिएक्ट करेंगे तो क्या होना चाहिए था? तीन मॉलिक्यूल बनने चाहिए थे, ए, लेकिन यहाँ कितने बन रहे हैं? छह मॉलिक्यूल, है ना। तो ऐसा इसलिए होता है, ये तो हो गया फाइव कार्बन RuBP, लेकिन जो CO2 है इसमें क्या है? एक कार्बन है। तो टोटल कितने बनेंगे? फाइव कार्बन और वन कार्बन मिलकर सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल। लेकिन यहाँ पर जो थ्री PGA है वो होता है थ्री कार्बन। तो अगर मान लो सिक्स कार्बन के तीन मॉलिक्यूल बनेंगे तो तीन कार्बन के कितने बनेंगे? छह मॉलिक्यूल बनेंगे, ठीक है। तो फर्स्ट जो ये रिएक्शन है ये कहलाती है कार्बन फिक्सेशन। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है? कार्बन का फिक्सेशन हो रहा है, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जो थ्री PGA है वो कन्वर्ट हो जाएगा ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के अंदर, ठीक है। कैसे? ये जो रिएक्शन होती है जिसमें थ्री PGA कन्वर्ट होगा ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के अंदर, इसे कहा जाता है रिडक्शन। क्या कहा जाता है इसे? रिडक्शन कहा जाता है, ठीक है। अब इस प्रोसेस में रिडक्शन हो रहा है तो मतलब क्या होगा, थ्री PGA से हाइड्रोजन एलिमेंट ऐड होगा। वो कैसे होगा? वहां हमने पढ़ा था कि जो लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन है उससे के द्वारा क्या प्रोवाइड की जाती है, एटीपी और एनएडीएच। तो एनएडीएच से सिक्स एनएडीएच से क्या हो जाएगा, हाइड्रोजन रिलीज कर दिया जाएगा और वो थ्री PGA से ऐड हो जाएगा। तो एनएडीएच जो NADPH है वो कन्वर्ट हो जाएगा NADP प्लस और H प्लस के अंदर, ठीक है। तो यहाँ क्या हो गया, ये जो रिएक्शन होगी NADPH की प्रेजेंस में होगी और इसके अलावा इस रिएक्शन को होने के लिए किसकी जरूरत पड़ती है, एनर्जी की। वो एनर्जी कहाँ से मिलेगी, एटीपी से, ठीक है। सिक्स एटीपी जो है यहाँ पर खर्च होते हैं जो कन्वर्ट हो जाएंगे सिक्स एडीपी में। क्लियर है इतना? जल्द ही शुरू होगा भाई। हेलो।
जल्दी स्टार्ट होगा, आप लोगों को, अ, अपडेट कर दिया जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमारे पास क्या हो गया, दूसरी प्रोसेस हो गई रिडक्शन की, और किसका फॉर्मेशन हो गया, ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट का, ठीक है। अब देखो छह मॉलिक्यूल ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के बने, ठीक है, तो टोटल कितने हैं, छह कार्बन है। उन छह कार्बन में से क्या होगा, अ, वापस से आरयूबीपी का क्या हो जाएगा, रीजनरेशन, ठीक है। और अगर मान लो आरयूबीपी का रीजनरेशन हुआ तो पांच कार्बन तो कहाँ चले गए, आरयूबीपी में, बचा क्या, एक कार्बन। तो मतलब एक Calvin Cycle से एक कार्बन का प्रोडक्शन हो रहा है, और हमको क्या करना है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन। और ग्लूकोज में कितने, अ, कार्बन होते हैं, छह कार्बन। तो अगर एक साइकिल से एक कार्बन का प्रोडक्शन होगा तो, अ, जो ग्लूकोज है उसके प्रोडक्शन के लिए Calvin Cycle कितनी बार चलानी पड़ेगी, छह बार चलानी पड़ेगी, ठीक है। तो क्या होगा, इनमें से वन मॉलिक्यूल ऑफ ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के बन जाएंगे, और यहाँ पर क्या हो जाएगा, आरयूबीपी का रीजनरेशन। तो मतलब जो थर्ड स्टेप होगी वो कौन सी होगी, रीजनरेशन की। और इस दौरान भी क्या होंगे, एटीपी खर्च होंगे, तीन एटीपी ती, तीन एडीपी में कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। इस तरीके से Calvin Cycle चलती है और ग्लूकोज के मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। क्लियर है? अब देख लेते हैं थ्यो-, थ्योरी वाले पार्ट को, क्या कहा गया है हमसे। <coughs> देखो हमसे कहा गया है कि जो Calvin Cycle है उसके लिए एंजाइम की रिक्वायरमेंट होती है, और जो फर्स्ट स्टेप होती है कार्बन फिक्सेशन की, उसमें राइबुलोज वन फाइव बिस फॉस्फेट कार्बोक्सिलेज या ऑक्सीजनेज एंजाइम की प्रेजेंस में कार्बन फिक्सेशन की प्रोसेस होती है, जिसे रूबिस्को भी कहा जाता है, ठीक है। देखा था हमने डायग्राम में। इस रूबिस्को एंजाइम की प्रेजेंस में क्या हुआ था, जो कार्बन फिक्सेशन हुआ उसके दौरान ट्रायोज फॉस्फेट या फिर थ्री पीजीए का फॉर्मेशन हुआ था, हुआ था ना। Then फिर क्या हुआ, इसी को थ्री पीजीए को ही ग्लिसरेल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट भी कहा जाता है। एंड इसके अलावा डीएचएपी का भी फॉर्मेशन होता है, ठीक है। फर्स्ट स्टेप कंप्लीट हो गई। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम। All of which are used to synthesize the hexose phosphate, fructose one six bisphosphate and fructose six phosphate.
आगे चलते हैं, इनसे क्या होगा, आगे चल के हेक्सोज फॉस्फेट या फ्रक्टोज वन सिक्स बिस फॉस्फेट या फ्रक्टोज सिक्स फॉस्फेट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो ये हमने कंप्लीट कर ली फर्स्ट स्टेप। नेक्स्ट आगे ये देखो सी थ्री वाला डायग्राम हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट है हमारे पास stages of C three cycle. अब एक एक करके हम वो सारी स्टेप के बारे में डिस्कस करेंगे। तो जो सी थ्री साइकिल होता है ये मेनली थ्री स्टेजेस में डिवाइडेड होता है। कौन सी three stages? First carbon fixation, second है हमारे पास, अ, रिडक्शन और थर्ड थी हमारे पास रीजनरेशन, ठीक है। तो फर्स्ट हम डिस्कस करेंगे कार्बन फिक्सेशन के बारे में। कार्बन फिक्सेशन में क्या हुआ था, CO2 जो है, the key step is the Calvin cycle is the event that reduces CO2, ठीक है। इस पूरी की पूरी Calvin Cycle में क्या होता है, CO2 reduce हो जाता है उसके अंदर। तो फर्स्ट स्टेप में क्या होता है, CO2 bind to RuBP। सबसे पहले क्या हुआ, CO2 RuBP के साथ बाइंड हुआ, ठीक है। और इस प्रोसेस को क्या नाम दिया गया था, कार्बन फिक्सेशन। और ये कौन से एंजाइम की प्रेजेंस में हुई थी, रूबिस्को एंजाइम, ठीक है। Forming two three carbon molecules of phosphoglycerate. इस प्रोसेस के दौरान क्या हुआ था, थ्री पीजीए का फॉर्मेशन, ठीक है, थ्री पीजीए का फॉर्मेशन हुआ था कार्बन फिक्सेशन की प्रोसेस के बाद, ठीक है। नेक्स्ट आगे, the enzyme that carries out this reaction is ribulose bisphosphate या फिर रूबिस्को, क्या कहा जाता है इसे, रूबिस्को, ठीक है, क्लियर है। Next, which is very large with the four subunit and present in the chloroplast stroma. Rubisco enzyme कहाँ पाया जाता है, क्लोरोप्लास्ट के स्ट्रोमा में, ठीक है। This enzyme work very sluggishly processing only about 3 molecule of RuBP per second, ठीक है। ये तो रूबिस्को के बारे में कुछ जानकारी दे रखी है। फर्स्ट हमने डिस्कस कर लिया कि क्या होता है रूबिस्को की प्रेजेंस में, अ, जो CO2 है वो बाइंड हो जाता है RuBP के साथ और थ्री पीजीए का फॉर्मेशन होता है। नेक्स्ट स्टेप होती है हमारे पास रिडक्शन की। इस सेकेंड स्टेप में क्या होता है, जो थ्री पीजीए मॉलिक्यूल होता है वो कहाँ कार्बन फिक्सेशन के, अ, प्रोसेस के दौरान जो थ्री पीजीए मॉलिक्यूल का प्रोडक्शन होता है वो आगे चलकर कन्वर्ट हो जाता है किसके अंदर, सिंपल शुगर ग्लूकोज के अंदर। क्या नाम दिया था उसे हमने, ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट, ठीक है। तो जो थ्री पीजीए है वो कन्वर्ट हो जाएगा किसके अंदर, ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के अंदर।
और ये प्रोसेस को हमने क्या नाम दिया था, रिडक्शन, ठीक है, क्योंकि क्या हुआ था, थ्री पीजीए का रिडक्शन। इस स्टेप, इस स्टेज में जो एनर्जी प्राप्त हुई थी कहाँ से हुई थी, एटीपी और एनएडीएच से, ठीक है। और ये जो एडीपी और एनएडीएच है वो कहाँ से प्राप्त हुए थे, लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन से। आगे चले हम, आगे नेक्स्ट है हमारे पास this step known as reduction, since electron are transfer to 3 PGA molecules to form GA3P, ठीक है। तो क्या हुआ, इस स्टेप को क्या कहा जाता है, रिडक्शन, क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन का क्या हुआ, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर हुए कहाँ से, थ्री पीजीए से ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट जो है हमारे पास थर्ड स्टेप आती है वो है रीजनरेशन, और इसमें क्या हुआ था, आरयूबीपी का रीजनरेशन, ठीक है। तो ये एक तरीके की कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होती है जिसमें एटीपी रिक्वायर्ड होता है। देखा था हमने थ्री एटीपी जो है वो किसमें कन्वर्ट हो गए थे, थ्री एडीपी में। In this stage some of G three P molecules are used to produce glucose, ठीक है। जितने भी जी थ्री पी के मॉलिक्यूल्स बने हैं, ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के मॉलिक्यूल, उनमें से कुछ मॉलिक्यूल्स तो क्या होता है, ग्लूकोज का प्रोडक्शन करते हैं, और बाकी के बचे जो हैं वो यूज किए जाते हैं रीजनरेशन ऑफ आरयूबीपी के लिए, ठीक है। क्लियर है इतना। नेक्स्ट आगे चलते हैं हम, प्रोडक्ट्स ऑफ सी थ्री साइकिल। तो भाई देख लो, अब जो सी थ्री साइकिल कंप्लीट हो चुकी है, उस calvin cycle के, के कंप्लीट होने पर कौन-कौन से प्रोडक्ट का फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो उन्हें देख लेते हैं एक बार। One molecule of carbon is fixed at each turn of Calvin cycle, ठीक है। प्रत्येक साइकिल में क्या हुआ, एक मो-, अ, जो CO2 का मॉलिक्यूल था उसका क्या हो गया, फिक्सेशन हो गया, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट आगे, one molecule of glyceraldehyde three phosphate is created in three turns of Calvin cycle. तो ग्लिसरॉल थ्री फॉस्फेट के मॉलिक्यूल्स बने थे, तो एक मॉलिक्यूल, अ, जी ए थ्री पी का जो है वो बनते हैं तीन बार। अगर calvin cycle के थ्री साइकिल चलते हैं तो क्या होगा, जी ए थ्री पी के एक मॉलिक्यूल का फॉर्मेशन होता है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए कि भाई देखो इसमें होंगे तीन कार्बन, तो अगर एक साइकिल चलने पर एक कार्बन का प्रोडक्शन हो रहा है तीन कार्बन का कितनी बार में होगा? थ्री टर्न्स में होगा, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया। नेक्स्ट, दो molecule of glyceraldehyde three phosphate combine together to form one glucose molecule. अब मान लीजिए तीन, अ, ये जो तीन कार्बन का ग्लिसरल्डिहाइड थ्री फॉस्फेट है, इसके अगर दो मॉलिक्यूल मिल जाए तो किसका फॉर्मेशन हो जाएगा? ग्लूकोज का, क्योंकि ग्लूकोज में कितने कार्बन होते हैं? छह कार्बन होते हैं, ठीक है। क्लियर है इतना? चलो आगे चलते हैं। 3 ATP and 2 NADPH molecules are used during the reduction of 3 phosphoglyceric acid. ठीक है, देखो इनडायरेक्टली यहाँ कहा गया है जो रिडक्शन की प्रोसेस है उस रिडक्शन की प्रोसेस में दो NADPH यूज में आते हैं और 3 ATP यूज्ड होते हैं, ठीक है, in the regeneration of RuBP। एक तो रिडक्शन के दौरान और एक रीजनरेशन की प्रोसेस के दौरान, ठीक है। नेक्स्ट, इस तरीके से अगर टोटल एटीपी और NADPH की बात की जाए तो 18 एटीपी और 12 NADPH are consume in the production of one glucose molecule, ठीक है। तो एक ग्लूकोज मॉलिक्यूल के प्रोडक्शन में टोटल 18 एटीपी कंज्यूम होते हैं और 12 NADPH यूज्ड होते हैं, ठीक है। <coughs> नेक्स्ट है हमारे पास कुछ की पॉइंट्स हैं सी थ्री साइकिल या Calvin Cycle से रिलेटेड। क्या की पॉइंट है? C three cycle refers to the dark reaction of photosynthesis. क्या कहते हैं हम सी थ्री साइकिल को? डार्क रिएक्शन भी कहते हैं, ठीक है, क्योंकि ये लाइट पर डिपेंडेंट नहीं होती है। Next, it is indirectly dependent on light and the essential energy carries are products of light dependent reaction. देखो ये इनडायरेक्टली किस पर डिपेंड है? लाइट पर। क्यों? क्योंकि लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन में किसका फॉर्मेशन हुआ था? एटीपी और NADPH, NADPH, ठीक है। तो इनडायरेक्टली ये जो एटीपी और NADPH है वो कहाँ यूज में आ रहे हैं? Calvin Cycle में। और इनका फॉर्मेशन कहाँ हुआ था? लाइट डिपेंडेंट। तो इनडायरेक्टली Calvin Cycle किस पर डिपेंड है? लाइट डिपेंडेंट रिएक्शन पर, मतलब लाइट पर, ठीक है। क्लियर है इतना? आगे चलते हैं। In the first stage of Calvin cycle, Calvin cycle की फर्स्ट स्टेज में क्या हुआ था भाई? कार्बन फिक्सेशन हुआ था, ठीक है। कार्बन डाइऑक्साइड क्या हुआ था? फिक्स्ड हुआ था। ये पॉइंट भी क्लियर है। नेक्स्ट है हमारे पास in the second stage of Calvin cycle ATP and NADPH reduce 3PGA to G3P, ठीक है। सेकेंड स्टेप में क्या हुआ था? 3PGA का रिडक्शन हो गया था G3P के अंदर, किसकी वजह से? NADPH और एटीपी की वजह से।
Next, ATP and NADPH are converted into ATP, AT, ADP. यहाँ क्या होगा? ADP, ADP and NADP plus, ठीक है। ATP किसमें कन्वर्ट हो गया था? ADP में, और NADPH जो है वो कन्वर्ट हो गया था NADP plus में। Last stage RuBP is regenerate, this help in more carbon dioxide fixation. देखो लास्ट स्टेज में क्या होता, RuBP का रीजनरेशन हुआ था और इसकी वजह से क्या हुआ था, कार्बन, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स जो थे कार्बन डाइऑक्साइड के उनका फिक्सेशन हुआ, क्योंकि भाई फर्स्ट स्टेज में क्या हो रहा है, CO2 बाइंड हो रहा है RuBP के साथ। अगर मान लीजिए calvin cycle में वापस से, अ, RuBP का रीजनरेशन नहीं होगा तो CO2 के साथ बाइंड कैसे होगा वो? हमें वापस से क्या चाहिए, RuBP चाहिए, तभी तो CO2 के साथ वो बाइंड हो पाएगा। तो इसलिए ये, अ, रिएक्ट, ये जो स्टेप है, ये जो स्टेज है, ये भी जरूरी है, RuBP का रीजनरेशन भी जरूरी है ताकि ज्यादा से ज्यादा मॉलिक्यूल कार्बन डाइऑक्साइड के क्या हो सके, फिक्स्ड हो सके, ठीक है। तो ये कुछ की पॉइंट्स थे किसके, सी थ्री साइकिल से रिलेटेड, ओके। तो ये आपका Calvin Cycle टॉपिक यहाँ पर फिनिश हो गया है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and have a nice day.